प्रबादी उन्ही एक कौम जो मुकदर बन जीवी दिया है आएंसांखे डाड़ो अफसोस थी दूआ है असांजी सिंधी कौम प्रबादी जी रस्ते ते हली रहिया है ये वीडियो पूरी डिसेंड खाँ पहरी ता सबनी दोस्तन खाँ गुजारिशा है ता सांजी इन चैनल के जरूर सबस्क्राइब कईओ और गिंटिये जे बटन ते जरूर प्रेस कईओ ता जी ये इंदर पहतरीन वीडियोज तमा सबनी दोस्तन ताई रसाई करे सगन जरेंगाल वतन जी आजादिये जी हूं दिया है ता कई जवान बहादर वतन जी खातर कुर्बानी डेंड लाए पेंजो सीनों पेश कंदा है जरेंग्रेज सिंदे काबिस थ्या तरह पकी जवान जोधन पेंजी जान सिंद वतन मता कुर्बान कई पर जालिम जी आन न मन्याओ उनन जवान जोधन में हिक नालो होश ममंत शीदिये जो बाहे जहके असीं होशू शीदिये जे नाले साब सुनानी दाए हूं जहें जो मशहूर नारो जो को सिंद जी आजादिये सिपायन जा होसला बुलंद कंदो रहो मरसू मरसू सिंद नडे सुन सिंद जो कुमरानन तपेंजा हथ्यार फिटी करे छड़ा हुआ पर होश ममंत शीदिये के सरासर पेंजी धर्टिये ते कह हैं पली तजो पेर कबूल न होयो सिंद दुश्मनन सां केई बहादुर सूरे जवान मुकाबलो कंदा रहा जनके अजिब सिंद जे हीरोस जे नाले सां याद कर विंद आ है होश ममंत शीदिये ब तारिख जे उनन वरकन में पेंजो नालो सुनेरी अकरन में लिखाये चरिवा है होश ममंत अर्ण सु हिक में पैदा थियो होश ममंत मीर सोबदार जो हम उमर अई हुन जो साथी हुयो होश ममंत टालपुरन जी तोप खानन जो सभालनी दडबती रह आ है जे जे करे उनके तलवार अई बंदूग जी बेहतरीन तरिबे धासिल हुई होश ममंत दुबेवारी जंग में विणन दे विणन दे शहीद थियो होश ममंत जे बारे में सर चाल्स नेपियर लिख्यो आ है होश ममंत एक होश यार जहीन पैंजी सिंध धरती सा महबत का दर जवान हो होश ममंत पैंजी महारत सा जंग विढ़ी रहो हो होश ममंत शीदिया जी बहादरी जो को मिसाल ना है कुछ टालपुरन शहजादन एक्तिदार जी लालच में गदारी गई उनन जी गदारी जे करें अंग्रेजन 11 जनवरी 983 तालियते हम लोग कोयो जें जे करें इमाम गड़वारों किलो फत्य करें वरताओं जे को खैरपुर जे मीरन जी मिलकित हो 17 फबरवरी 983 तालियते हैदराबाद खां सत्त मील परे म्यानी अवारी जंग लगी उननी जंग जा फाते हैं अंग्रेज थ्या ता मीर सोबदार हैदराबाद जे किले अंदर मने मिठाईं विरहाईं म्यानी जी जंग जे चार डिये खापोई एकी फ़ेवर वरी 983 तालियते अंग्रेज हैदराबाद जे किले में दाखिल थ्याणते कामियाब थी विया उते पहची अंग्रेज जन मीर महमद खान ऐपेंजे वफादार मीर सोबदार खान के वकिले मा कड़े बाहर कायाँ उन घणवी दाहूं कायूं तमा तमा जो वफादार आयाँ पर अंग्रेजन खाइस चायो जे को पहची कौम सा सचो या वफादार ना है वो भला असा सा किया वफा कंदो सिंधा में एडी बेचैनी एं बेहिसी वारी हालत दिसें दे होश महमद जे दिल में अंग्रेजन जला नफरत तमाम घणी वधी वाई होशू उन्ही कावड एं जलाल में पहचा कुछ सिपाई सान करे मीर शेर महमद दाह मीर पुरखास रवानो थियो मीर शेर महमद खेब सिंध में अंग्रेजन जो वजूद हर्गिस कभूल न होयो मीर शेर महमद दाह मार्च अरणासो ट्रेता लियते पैंजी फोज वठी हैदराबाद रवानो थियो ट्रेविय मार्च अरणासो ट्रेता लियते सर चाल्स ने पियर ब पैंजी फोज वठी फुले लिवाह ट्रपी आयो अई हेडा, शेर मामद, अई जर्नेल, होश मामद बपैंजी फोज वठी, हैदराबाद खां अठी मील परे, टंडोले आर रोड ते, दुबे जे मेहदान ते पोची वया ट्रेवी अमार ते, सिंद जे सब पूतने अंग्रेज फोजन जे विच में जंग शुरू थी वई होश मामद जे लशकर जो अंदाजों लगाए हमले जो हकम जारी कयो अई अंग्रेज पैंजी तोपन जा मह सिंदी सिपायन डाँ खोले चर्या हुआ होश मामद पैंजी धर्तिये के आजाद डिसन पेचायो अई हूँ आखरी साहत आई विढ़न दो रहो पैंजी सिपायन जा होसला बुलंद कंदो रहो जरह ब जंग जी का नाजुक सुरतिहाल अचीवने तोश मामद गजगोड जियां के नारो बुलंद कंदो रहो मरसूं मरसूं सिंध नडे सूं हीर होश मामद जी शीह वारी चिंगाड हुई जो अंग्रेज पैंजी जदीध हत्यारन इतोबन जी मौजूद की जे करेब सिंधी जवान तलवारन सा विच मैदान में लही आया अई होश मामद जिंदगे जी आखरी साह थाई पैंजी सिंध अमर लाए विढदे विढदे चोवी मार्च ते शही थी वायो